Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. तो आज का जो ये सेशन होने वाला है इसमें हम लोग बात करने वाले हैं RPSC College Lecturer का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था 2016 में, उसी का पेपर हम लोगों ने सॉल्व कर रहे थे। यहाँ पे देखिए हम लोगों ने 50 प्रश्नों को कल वाले लेक्चर में देख लिया था। आज हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट 50 क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे। और हमने यहाँ पे टारगेट ये बनाया था कि कम समय में हम लोग केवल यहाँ पे क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। इससे क्या होगा कि जो आपका ये प्रीवियस ईयर पेपर है, इससे क्या है कि हायर में मान के चलिएगा कि यहाँ से इस पेपर से केवल 5 से 7 प्रश्न आपको हायर में पूछे जाने वाले हैं। PGT में आएंगे, TGT में आएंगे, GIC में भी प्रश्न पूछे जाएंगे, क्योंकि सिलेबस इसका लगभग सेम है। और साथ ही साथ जो आपका अभी RPSC College Lecturer का सितंबर में होने वाला पेपर है, वहाँ पे भी इसके पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है। कम से कम 5 से 7 प्रश्न मान के चलिएगा कि आपका रिपीटेड ये होते रहते हैं। तो यहाँ पे हम लोग इक्यावनवां प्रश्न देखेंगे जो हमारे पास अवेलेबल है। तो इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। और यदि आप कॉलेज लेक्चरर या यूपी हायर एजुकेशन उसकी टेस्ट सीरीज या क्लासेज चाहते हैं तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर दीजिएगा, वहाँ पे आपको सारा डिटेल प्रोवाइड करा दिया जाएगा। साथ ही साथ PGT, GIC और TGT की बैचेज वहाँ पे उपलब्ध हैं, तो आप उन बैचों को ज्वाइन करके आपका जो GIC का पेपर होने वाला है PGT का, उतने तक आपको सिलेबस यहाँ पे करा दिए जाएंगे विद प्रैक्टिस सेट। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 51 जो प्रश्न है कि सूची 1 और सूची 2 दिया गया, इसको आपको मैच कराना है। ठीक, मैच कराना है तो इसमें आपको देखिए महासागरीय धारा एवं स्थानीय पवनों का वितरण मानचित्र में किस प्रक्षेप पर दिखाया जाता है। तो एक एक करके इस तरह से भी आपसे प्रश्न ये पूछे जा सकते हैं। जैसे वन लाइनर में दे दिया कि महासागरीय धाराओं एवं स्थानीय पवनों का वितरण किस प्रक्षेप पर दिखाया जाता है, तो ये किस प्रक्षेप पर दिखाया जाता है, ये आपका मर्केटर प्रक्षेप पर दिखाया जाता है। गेहूं एवं चुकंदर का जो वितरण है ये आपका मालविट प्रक्षेप पर दिखाया जाता है, गेहूं और चुकंदर का। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग ये हमने कराया, देखिए ये भी हुआ है, ये भी हुआ, मर्केटर के बारे में भी कराया है। ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग ये आपका दो मानक अक्षांशीय साधारण जो शंक्वाकार प्रक्षेप है उसको उस पर प्रदर्शित किया जाता है। उसके बाद आपका आ जाता है प्राकृतिक रबड़ एवं चावल का जो विश्व वितरण है ये समक्षेत्र बेलनाकार प्रक्षेप पर दिखाया जाता है। तो इस आधार पे आप देखिए एक आई ए बी सी यानी 1 2 3 4, तो जो मैच कर रहा है यहाँ पे आपका सेकंड नंबर है। ठीक, यदि किसी भी प्रश्न में आपको लगे कि ये नहीं ये होना चाहिए तो आप बताइएगा। फिलहाल यहाँ पे जो मैं सॉल्व करा रहा हूँ ये आपको ऑफिशियल की से सॉल्व करा रहा हूँ। आप आरपीएससी की वेबसाइट पे जाइएगा, वहाँ पे आपको ऑफिशियल की और ये पेपर जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये सभी वहाँ पे मिल जाएंगे। चलिए दूसरा प्रश्न देखिए 52 में यहाँ पे दिया है एक संसाधन के प्रकार और उदाहरण।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नब्बेकरणी, अनब्बेकरणी, पुनर्चक्री और एकल, और इसमें देखिए तीन तो ये बनाए, प्लस यहाँ पे उदाहरण लिख दिया है, ठीक। तो हालांकि आरपीएससी के द्वारा ये जो प्रश्न था आपका 52 इसे रिमूव कर दिया गया है, डिलीट करा दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन में भी इन्होंने एग्जाम्पल दे रखा है। हालांकि इंग्लिश वाले में देखिए एल्यूमिनियम सॉइल, क्रायोलाइट, थोरियम ये सब दे रखा है। और नब्बेकरणी, अनब्बेकरणी, पुनर्चक्री की बात भी कर लें, एकल संसाधन भी होते हैं जो कोई रेयर केस पे, प्लेस पे पाए जाते हैं, जैसे आपका क्या हो गया, थोरियम हो गया, ठीक। ये कहाँ पाया जाता है, केरल का जो तट है मोनाजाइट अयस्क, इसका बालू का जो यहाँ पे केरल के तट पे ये बालू में ही थोरियम का जो अयस्क होता है उसका नाम है मोनाजाइट अयस्क, ठीक। मोनाजाइट जो और होता है उसी के रूप में ये पाया जाता है, तो ये एकल में आ जाएगा आपका, ठीक। नब्बेकरणी का मतलब कि जिसको पुनः से रिन्यू किया जाए, यानी कि जो निकट भविष्य में ख़त्म नहीं होने वाला है, जैसे आपका सोलर एनर्जी वगैरह हो गया। अनब्बेकरणी का मतलब जो जिसका रिन्यू नहीं किया जा सकता, जैसे आपका कोयला हो गया, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, ये सभी। पुनर्चक्री में यानी वही चीज़ें कि जिसको पुनः से आपका उसको उपयोग में, जैसे मिट्टी हो गया, ये सभी इसमें शामिल हो सकते हैं। फिलहाल इसको डिलीट कर दिया आयोग ने, तो हम बात किए हैं कि जो डिलीट प्रश्न है उसको हम लोग अलग से देखेंगे कि क्यों डिलीट किया गया, किस आधार पे उसको डिलीट करने की बात हुई। आगे देखिए, इसमें देखिए आर्थिक भूगोल से संबंधित है, प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटी से संबंधित ये आपका है, जो आर्थिक क्रियाएं होती हैं उसमें। तो व्यवसाय के आधार पर अर्थव्यवस्था के निम्नलिखित क्षेत्रों पर विचार कीजिए, नीचे दिए गए कोड का सही प्रयोग कीजिए। पहला दिया है कि वाणिज्यिक मत्स्यन प्राथमिक व्यवसाय है, तो मत्स्यन किस में आता है, ठीक। मत्स्यन जो है <clears throat> आपका आता है प्राइमरी एक्टिविटी में यहाँ पे दिया है, जबकि निर्वाहक जो मत्स्यन है या मत्स्य ग्रहण है ये द्वितीय में आता है। यहाँ पे जो चीज़ें दे रहा है वही आप देखिए पहले। लकड़ी काटना और फर्नीचर बनाना दोनों क्या है, ये देखिए आपका यूजीसी में प्रश्न पूछा गया है। लकड़ी काटना और फर्नीचर बनाना दोनों द्वितीयक व्यवसाय हैं। परिवहन और प्रतिरक्षा दोनों तृतीयक व्यवसाय हैं। बैंकिंग तृतीयक व्यवसाय है, जबकि प्रबंधन चतुर्थक है। तो यहाँ पे देखिए कौन सा सही है इसकी बात हम लोग कर लें तो यहाँ पे देखिए एक और दो, तो वाणिज्यिक दो मत्स्यन है ये प्राइमरी नहीं बल्कि सेकेंडरी में है, ठीक, क्योंकि उसमें क्या बोला जाता है कमर्शियलाइज जो भी चीज़ें होती हैं वो उसमें आ जाती हैं, ठीक, जबकि ये आपका प्राइमरी में आता है। लकड़ी काटना, ठीक, लकड़ी काटना आपका प्राइमरी एक्टिविटी है यानी, और फर्नीचर बनाना ये आपका सेकेंडरी में आ जाता है, जो फर्नीचर उद्योग हो गया या इंडस्ट्री हो गई, ठीक। उसके बाद परिवहन आपका आ जाता है तृतीयक में, प्रतिरक्षा ये हाई लेवल की सिक्योरिटी में आती है। बैंकिंग सेवाएं आपका मान लीजिए तृतीयक में आ जाएं, ठीक, सर्विस सेक्टर हो गया। प्रबंधन ये आपका क्वाटनरी में ही आता है, यानी कि चतुर्थक नहीं पंचम में आता है ये।
तो यहाँ पे देखिए फ़िलहाल जो एक्टिविटी फोर्थ एक्टिविटी है उसमें माइन्यूट लेवल पे जब डिफरेंस किया जाता है तब इसको पांच भागों में डिवाइड किया जाता है। वैसे तो हमारे पास कितने होते हैं टोटल, चार एक्टिविटी हैं। तो प्रबंधन हो गया, रिसर्च हो गया, साइंटिस्ट हो गए, इन सभी को हम लोग फोर्थ में शामिल करते हैं यदि फिफ्थ के आधार पर उसको डिवाइडेशन न किया जाए तो। ठीक, तो प्रथम में आपका एग्रीकल्चर सेक्टर, सेकंड में इंडस्ट्री, थर्ड में आपका सर्विस सेक्टर, फोर्थ में आपका जो हाई लेवल सिक्योरिटीज़ हैं, सेवाएं हैं। ठीक, तो यहाँ पे जो सही उत्तर आपको कौन सा मिल रहा है, ये तो नहीं होगा, ये भी नहीं हुआ, ये भी नहीं हुआ, तो आपके पास बैंकिंग हुआ, क्योंकि बैंकिंग भी एक प्रकार की क्या है, सर्विस सेक्टर की चीज़ें हैं। तो इसमें आपका राइट आंसर हो गया फिफ्टी थ्री का फोर। आगे हम लोग बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवाह के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रवाह की ये हमने कराया भी आप लोगों को, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या है। तो यहाँ पे देखिए विकासशील देशों के निर्यात आयात व्यापार की वार्षिक वृद्धि दर लगभग एक प्रतिशत है, जबकि विकसित देशों की सात प्रतिशत से अधिक है। ठीक, उसके बाद यहाँ पे देखिए कुल विश्व के कुल निर्यात व्यापार में विकासशील देशों का योगदान लगभग थर्टी टू परसेंट है, जबकि विकसित देशों का सिक्सटी फोर है। सिंगापुर मलेशिया का कुल निर्यात व्यापार घरेलू जीडीपी का, इसको देखिए आयोग ने डिलीट कर दिया है, तो हम लोग अलग से देखेंगे। जितने डिलीटेड प्रश्न है, पाँच से सात प्रश्न है, सबको अलग से देख लिया जाएगा। यहाँ पे देखिए ये आपका महत्वपूर्ण हो जाता है यूजीसी के लिए भी और हायर के लिए भी, कॉलेज लेक्चरर के लिए भी। यहाँ पे देखिए जो व्यापारिक खंड है उनकी बात कर रहा है कि लाफ्टा है, नाफ्टा है, साफ्टा है और एफ्टा है। ठीक, यहाँ पे बोल रहा है कि सदस्य देश इसके कौन कौन से हैं। तो देखिए Sweden, Switzerland, Brazil, Argentina, Canada, USA, Bangladesh, Bharat. तो जो साफ्टा यानी कि South Asian Free Trade Organisation, इसका फुल फॉर्म हो गया। ठीक, यानी कि जो एक पहले मैच करा लीजिए। ठीक, तो हम लोग देख रहे हैं फिफ्टी फाइव नंबर प्रश्न। तो यहाँ पे हमारे पास जो अवेलेबल है, देखिए सी का क्या हो जाएगा, साफ्टा यानी कि साउथ एशिया वाले कौन सी कंट्री यहाँ पे आपको दिख रही हैं, तो आपका हो गया बांग्लादेश और भारत। ठीक, सी का फोर। अब यहाँ पे आप देखिए सी का फोर किसमें है, तो सी का फोर आपका फोर्थ वाले ऑप्शन में है, तो ए का टू यहाँ पे हो गया, यानी कि लाफ्टा, लाफ्टा में ब्राज़ील और अर्जेंटीना आ गया। नाफ्टा यानी कि नॉर्थ अटलांटिक वाला है ये। ठीक, तो नाफ्टा में आपका आ जाएगा कनाडा और यूएसए। उसके बाद एफ्टा में आपका स्वीडन और स्विट्जरलैंड। ठीक, आगे देखिए कुछ प्रतिपादक देश यहाँ पे दिए गए हैं और कारखाना अवस्थिति सिद्धांत की बात करता है। ठीक, सॉरी प्रतिपादक देश नहीं बल्कि जो प्रोपाउंडर हैं, प्रतिपादक हैं, उनका नाम प्रेड है, इजार्ड है, फेटर है, अल्फ्रेड वेबर है। सभी का सिद्धांत जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये हमने कराया भी आपको। व्यवहार परक सिद्धांत हो गया, स्थानीयकरण त्रिभुज, बाजार प्रतिस्पर्धा, न्यूनतम परिवहन लागत।
ठीक, फिफ्टी सिक्स है ये प्रश्न। तो इसमें आप देखिए प्रेड का क्या है, प्रेड का व्यवहार परक सिद्धांत है। इजार्ड का, इजार्ड का जो है यदि हम लोग बात करें फिफ्टी सिक्स में, तो इसमें देखिए इजार्ड का जो आपका स्थानीकरण त्रिभुज सिद्धांत हो गया। फेटर का जो है, फेटर और हार्टलिंग आपने सुना होगा, इनका बाजार प्रतिस्पर्धा सिद्धांत है। अल्फ्रेड वेबर का जो है न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत है। तो एक दो तीन चार, तो यहाँ पे यदि हम लोग इवैल्यूएशन करें अब तक जो साल हुआ है, तो जितने यहाँ पे आपको मैच कराने वाले दिए गए हैं राजस्थान में, उसमें ज़्यादातर में आपका एक दो तीन चार वाला क्रम ही मैच कराने पे दिख रहा है। तो तुक्का लगाने का एक सही तरीका ये भी है कि जब आपको प्रश्न आए तो आप उसका ट्रेंड समझिए कि ज़्यादातर प्रश्नों में क्या है, वन टू थ्री फोर है, तो यहाँ पे संभावना बढ़ जाती है आपके प्रश्न सही होने के। तो एक दो तीन चार आपका थ्री हो गया। आगे देखिए यहाँ पे पर्वत निर्माणकारी घटनाओं के सही कालक्रम की बात की गई है, ये भी हमने कराया है जियोमॉर्फोलॉजी में आप देखेंगे। ठीक, तो यहाँ पे देखिए कि क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस आपको देखना है कि कौन सा जो है सीक्वेंस यहाँ पे पर्वत निर्माणकारी घटनाओं से संबंधित है। ठीक, तो यहाँ पे आपका जो है सबसे देखिए हर्सिनियन, कैलेडोनियन, चर्नियन या फिर अल्पाइन। तो यहाँ पे जो आपका हो जाएगा चर्नियन आता है, फिर कैलेडोनियन है, हर्सिनियन है, अल्पाइन, अल्पाइन उसके बाद आपका ठीक ये नवीनतम के आसपास की ये श्रेणियाँ होती हैं, अल्पाइन पर्वत श्रेणियाँ हो गई या टर्शियरी क्रम की हो गई। तो सही क्रम आपका हो जाएगा चर्नियन, कैलेडोनियन और हर्सिनियन और अल्पाइन, फोर्थ आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए घाटी के निम्नलिखित में से किस भाग में नदी के गुम्फित जलमार्ग से होकर प्रवाहित होने की संभावना होती है। ठीक, गुम्फित यानी कि ब्रेडेड चैनल की बात कर रहा है। ठीक, घाटी में जो नदी होता है उसका फ्लो जो है पूछ रहा है कि कहाँ पे किस भाग में। प्रश्न देख लीजिए, तरुणावस्था में तीव्र ढाल वाले क्षेत्र में, गिरिपथ क्षेत्र जहाँ पे तलछट के विशाल टुकड़े हों, ठीक, मुहाने के निकट जहाँ नदी का वेग काफ़ी कम हो जाता है, और शीर्ष क्षेत्र के निकट। गुम्फित का मतलब कि जैसे मान लीजिए ये चीज़ें हैं, ठीक, और इसमें ये कई भागों में यहाँ पे बिखर जाती हैं और छोटी-छोटी धाराओं में बढ़ जाए, या फिर यहाँ पे मान लीजिए नदभार का जमा हो गया, नीचे से नदी जो है प्रवाहित हो गई, तो ब्रेडेड जो चैनल बनता है ये आपका मुहाने के निकट जब नदी का वेग बहुत कम हो जाता है तब उस समय क्या होता है कि उसके अंदर जो है भार वहन क्षमता कम हो जाती है और वो चारों तरफ यहाँ पे मान लीजिए मलबा गिरा दी, डेल्टा का निर्माण हो गया, इसमें बीच बीच में ये गुम्फित की तरह निकल जाएगी। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा सी यानी थ्री। आगे देखिए फिफ्टी नाइन में ये भी इंपॉर्टेंट है। महासागरों में जो थर्मोक्लाइन लेयर है, देखिए महासागरों में तीन टाइप की लेयर है, उसको आप देख लीजिएगा। पिक्नोक्लाइन हो गया, थर्मोक्लाइन हो गया, एक और है उसको आप लोग बताएंगे, ठीक। यदि आप ओशनोग्राफी पढ़े होंगे तो ओशनोग्राफी में आपका ये चीज़ें हैं और इनके बारे में विशेष रूप से आपसे प्रश्न पूछा जाता है। हरियाणा में भी आपका हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन का जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम हुआ था पिछली बार, आई थिंक ये आपका 2019 के आसपास हुआ है, ठीक, 18-19 में हुआ है ये। तो वहाँ पे ये प्रश्न पूछा जाता है, पूछा गया भी था। और जो यू यूके वाला आप लोगों ने सॉल्व किया होगा वहाँ पे भी ये प्रश्न इस तरह से थे। थर्मोक्लाइन लेयर का मुख्य लक्षण क्या होता है? तो यहाँ पे देखिए, ये जल की सबसे उष्ण परत होती है जिसमें तापमान सभी गहराइयों पर लगभग एक समान होता है, या फिर इस परत में गहराई बढ़ने के साथ तापमान बढ़ता है, या इस परत में तापमान कम होता है गहराई बढ़ने के साथ नहीं बढ़ता है, या फिर इस परत में तापमान गहराई बढ़ने के साथ तेज़ी से गिरता है। तो थर्मोक्लाइन यानी ताप प्रवणता की बात की जा रही है, तो ताप प्रवणता में क्या होता है कि तेज़ी से जो है ये गहराई बढ़ने के साथ तापमान गिरता है, क्योंकि जैसे जैसे ऊपर आएंगे टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, और जाहिर सी बात आप जानते हैं कि महासागरों में नीचे जाने पे टेम्परेचर कम होता जाता है। तो यहाँ पे देखिए फोर्थ आपका राइट आंसर हो गया। उसके बाद देखते हैं हम लोग सिक्सटी नंबर जो प्रश्न है हमारे पास साठ, ठीक। तो यहाँ पे देखिए सागरी जल में लवणों का सही क्रम पूछ रहा है, घटता क्रम यानी सबसे आगे उसके बाद उससे कम, उसके बाद उसके कम। तो सबसे ज़्यादा क्या है? सबसे ज़्यादा आपके पास सोडियम क्लोराइड है महासागरों में, ये आप जानते हैं, ठीक। इसका क्रम भी हमने कराया है, आप देखिएगा PGT वाले में भी कराया है और NET वाले में तो ये हुआ ही है। तो एन ए सी एल, ठीक, ये आपका इस तरह से लिखा जाता है। एन ए सी एल यानी सोडियम क्लोराइड सबसे ज़्यादा होता है जो हम लोग खाते हैं नमक। तो उसके बाद आपका होता है क्लोराइड वाला जो होता है, देखिए ट्रिक यहाँ से क्या समझना आपको कि जो क्लोराइड वाले होते हैं वो टॉप मात्रा में यानी कि जो बढ़ती मात्रा उनकी होती है सर्वाधिक मात्रा में क्लोराइड वाले ही पाए जाते हैं, सोडियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड, ठीक, मैग्नीशियम सल्फेट। उसके बाद आपका कैल्शियम सल्फेट है, तो यानी कि magnesium chloride M G C L, ठीक, ये आपका magnesium sulphate M G S O four, ठीक, और calcium sulphate C S O four. तो इसमें सही क्रम आपका फर्स्ट हो जाएगा, राइट आंसर। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी वन। इसमें दिया कि मानचित्र में महानगरीय एवं ग्रामीण जनसंख्या के वितरण को एक साथ प्रदर्शित करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त आरेखी क्या है? तो यहाँ पे देखिए ये चीज़ें हमने कराया है आपको, NET वाले में देखिएगा प्रैक्टिकल में स्टेंडीगिर आयतनिक विधि, बोअर का क्षेत्रीय विधि भी कराया है, सम्मान रेखा या बहुबिंदु विधि और समानुपाती वृत्त या बिंदु विधि। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि महानगर के और ग्रामीण का दोनों के जनसंख्या वितरण को जब आपको दिखाना होगा तब आपको कौन सा आरेख ज़्यादा उपयुक्त होगा। तो यहाँ पे देखिए ज़्यादा उपयुक्त जो होगा स्टेनडिगिर आयतनिक जो विधि है, ठीक, स्टेनडिगिर वॉल्यूमेट्री मेथड जो है ये ज़्यादा उपयोगी होगा ग्रामीण और महासागरीय दोनों, महानगरीय दोनों की जनसंख्या को एक साथ दर्शाने के लिए। अगला पॉइंट देखते हैं, कौन सा एक प्रक्रम महादेशी संचलन नहीं है। तो जियोमॉर्फोलॉजी में जो आपका सिलेबस डिस्क्रिप्शन हम लोग जब दे रहे थे, सिलेबस का एक्सप्लेनेशन कर रहे थे, वहाँ पे आपने देखा होगा कि इपीरियोजेनेटिक मूवमेंट की बात हुई थी, ठीक, महादेशी संचलन की बात हुई थी। तो यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा महादेशी संचलन नहीं है, तो इसमें जो आपका भूस्खलन है ये महादेशीय संचलन नहीं है, जबकि अवतलन, उत्थान, निमज्जन ये आपके महादेशीय संचलन हैं, ठीक। महादेशीय संचलन यानी महाद्वीपों का अलग से। तो भूस्खलन क्या होता है कि उसमें जैसे बड़े पहाड़ या पर्वत टूट के गिरते हैं, एक प्रकार का मूवमेंट होता है यहाँ पे। अगला देखिए, निम्नलिखित में अनाच्छादन प्रक्रमों में क्रमानुसार लगाइए तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता सही उत्तर उत्तर का चयन कीजिए। यानी अनाच्छादन जो प्रक्रम है, अपक्षय और अपरदन को सम्मिलित रूप से क्या बोला जाता है, अनाच्छादन। तो डेनुडेशन क्या है, इरोजन और वेदरिंग दोनों के सम्मिलित रूप को बोला जाता है डेनुडेशन प्रोसेस, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग को अनाच्छादन प्रक्रमों के बारे में यहाँ पे देखना है। तो 63 नंबर का प्रश्न है ये। तो इसमें देखिए सबसे पहले क्या होता है, तो अनाच्छादन प्रक्रमों क्रमानुसार आपको लगाइए, अपरदन हो गया, निक्षेपण, अपक्षय, फिर परिवहन, ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा, पहले तो आपका अपक्षय होता है। अपक्षय का मतलब कि जो चट्टान है इसमें केवल टूट फूट हो जाएगी, ठीक, और लेकिन ये अपने स्थान से कहीं इधर उधर नहीं खिसकेगी। अपरदन में क्या होता है, पहले क्या होता है, जब मान लीजिए चट्टाने हैं, इस पे ताप दाब वर्षा आदि का प्रभाव पड़ेगा तो इसमें चटकने देखने को मिलेंगी, लेकिन ये अपने स्थान से जाएगी नहीं, तो इसको बोल दिया जाएगा अपरदन, ठीक। उसके बाद क्या है, जब और प्रेशर पड़ेगा, वर्षा होगी, तो इसमें टूट फूट होगा, और जब टूट फूट होके ये वर्षा के जल के साथ बहाव इसमें हो जाएगा, तब ये ये आपका हो जाएगा, ये अपरदन, ये दूसरी स्टेज हो, पहले आपका ये अपक्षय होगा, ठीक। अपरदन में क्या होगा, जो अपना स्थान है वो त्याग देता है, तो इसमें वो त्याग दिया, उसके बाद क्या होगा, इसके बाद आपका हो जाता है कि जो परिवहन है, ठीक, जब ये अपरदन हो जाएगा, अपने स्थान से जाएगा, तो इसको परिवहन बोल देंगे। परिवहन होके कहीं और जाके ये निक्षेपित हो जाएगा, तो आपका निक्षेपण हो जाएगा। तो यहाँ पे सी अपक्षय हुआ, फिर अपरदन हुआ, फिर परिवहन हुआ, फिर निक्षेपण हुआ, यानी सी ए डी बी, ठीक, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे राइट है। आगे हम लोग देखते हैं which is not a correct match, तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है। सिक्सटी फोर कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो भूसन्नत सिद्धांत कोबर का है, ठीक, भूसन्नति सिद्धांत आपका कोबर का राइट है ये। महाद्वीपीय फिसलन सिद्धांत, देखिए स्लाइडिंग कॉन्टिनेंट थ्योरी ये आपका जॉली का नहीं है। अब ये आप लोग बताएंगे कि स्लाइडिंग कॉन्टिनेंट थ्योरी किसकी है, ये हमने कराया है। अगला है संवहन तरंग सिद्धांत होम्स का राइट है। देखिए सबीन सर ने भी आपका भूसन्नति सिद्धांत को भी एक्सप्लेन किया है, उनका वीडियो जो है प्लेलिस्ट में पड़ा है, उसको आप देख सकते हैं। संवहन तरंग सिद्धांत भी उन्होंने एक्सप्लेन किया है। महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत वेगनर का है, राइट है ये, ठीक। कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी वेगनर का है। कहीं कहीं आपको देखिए ड्रिफ्ट थ्योरी वेगनर की जगह यहाँ पे टेलर भी मिल जाएगा तो भी आपका ये सही है। वैसे तो जो वेगनर ने दिया था वो कॉन्टिनेंटल डिस्प्लेसमेंट थ्योरी उनकी थी, ठीक। फिलहाल यहाँ पे जो आपका राइट आंसर हो जाएगा तो महा स्लाइडिंग जो थ्योरी है 64 में ये आपका सुमेलित नहीं है, ठीक। रेडियो एक्टिव जो है जॉली का है। आगे हम लोग बात करें 65, तो यहाँ पे देखिए प्लाया झील की बात की जा रही है। प्लाया झील कैसे बनती है, तो प्लाया झील आपको कल हमने बताया था, पहला प्रश्न जब इसमें पूछा गया था बालसन क्या है, ठीक। तो बालसन जब ये आपका इसमें जल भर जाता है, ठीक, बालसन जो चारों ओर इधर मान लीजिए पर्वत है, इसके अंदर जो बेसिन पाई जाती है, यहाँ पे जब वर्षा का जल एकत्रित हो जाता है तो वही आपका प्लाया झील कहा जाता है। तो प्लाया झील का उदाहरण क्या है यहाँ पे, तो ग्रेट साल्वे, वान झील, लोपोनोर झील या गोहाना झील, ठीक। तो यहाँ पे जो आपका प्लाया झील का उदाहरण है, तो यहाँ पे लोपनोर जो झील है ये आपका प्लाया झील का एग्जाम्पल है। तो प्लाया झील कई और टाइप से भी बनती हैं, उसको हम लोग बाद में एक्सप्लेन करेंगे झील के चैप्टर में, हालांकि इस पे हमने वीडियो बनाया, आप देख सकते हैं। अगला देखिए बर्ड्स फूड डेल्टा, पंजाकार डेल्टा, ठीक, या पक्षी पद आकार डेल्टा, बर्ड्स फूड यानी कि पक्षी पद आकार डेल्टा। तो इसमें पूछ रहा है कि कौन सा उसका उदाहरण है, किस नदी के द्वारा वो बनता है। तो यहाँ पे नाइजर दिया है, मिसिसिपी है, राइन है, वांगहो है। तो पक्षीपात जो डेल्टा का निर्माण कौन करता है, मिसिसिपी जो डेल्टा है या मिसिसिपी नदी, मिसिसिपी मिसौरी भी इसे कहा जाता है, मिसौरी दूसरी नदी है, ठीक। हालांकि ये दोनों एक साथ मिलके यूएसए की बड़ी नदियों में शुमार हैं। अगला देखिए सिक्सटी वन, सॉरी सिक्सटी सेवन है, सड़सठवां प्रश्न है, which one of the depositional landform in karst topography, ठीक। तो यहाँ पे पूछ रहा है कास्ट टोपोग्राफी में कौन सा जो है निक्षेपात्मक स्थल रूप है, ट्रेवेंटाइन, युवाला, धंसती निवेशिका, डोलाइन। यहाँ पे देखिए युवाला, श्रिंकिंग क्रीक और डोलाइन। तो इसमें देखिए जो आपका कास्ट स्थलाकृति में निक्षेपात्मक स्थल रूप है ये आपका है ट्रेवेंटाइन, टवर टाइम, ये आपका जो है कास्ट टोपोग्राफी में डिपोजिशनल लैंडफॉर्म है।
अब इसको डिटेल देखने के लिए आप जियोमॉर्फोलॉजी का वीडियो देख लीजिएगा, उसमें कास्ट स्थलाकृतियों के निक्षेपात्मक और अपरदनात्मक दोनों चीज़ों के बारे में बात हुई है। 68 हम लोग देखते हैं। 68 में दिया है कि ड्राई काउंटर संबंधित है, तो ड्राई काउंटर किससे संबंधित, देखिए ड्राई काउंटर, ट्राई काउंटर ये सभी आप लोगों ने देखा होगा। तो ये आपका है एरिड टोपोग्राफी से, ठीक, किससे संबंधित है, शुष्क टोपोग्राफी से आपका ये रिलेटेड है। आगे हम लोग देखते हैं 69, तो इसमें कह रहा है कौन सा हिमानी स्थलाकृति का अपरदन भूरूप नहीं है, ठीक, यानी कि आपका erosional land form of glacial topography कौन सा नहीं है, नाट की बात की है, नाट इसको ध्यान दीजिएगा, नुनाटक है, तीक्ष्ण है, यानी कि अपरदनात्मक भूरूप नहीं है, तो कौन सा कौन सा इसमें निक्षेपात्मक है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो 69 में क्या हो जाएगा, जो आपका केम होता है, केम, ठीक, ये आपका निक्षेपात्मक है, जबकि क्या है ये अपरदनात्मक होगा नहीं, तो राइट आंसर 4। अगला देखिए 70 number, which is not correct match, यानी जलीय से जो संबंधित है, यहाँ पे देखिए 70 नंबर प्रश्न है। उसके बाद दिया है कि ग्लेशियल हॉर्न, कास्ट डेमोसाइल और कोस्टल बार्स, जबकि यहाँ पे आप देख सकते हैं हिंदी में ये दूसरा कुछ और लिख दिया है, इंग्लिश में आपका यहाँ पे दे रखा है, तो इसको भी आयोग ने हटा दिया है, ठीक। तो 70 नंबर भी हट गया है, इसको हम लोग आगे देख लेंगे, पहले 71 देख लेते हैं, क्योंकि हम लोगों ने टारगेट यहाँ पे बनाया है कि जल्दी से जल्दी हम लोग टोटल 150 प्रश्न केवल कर लें। अनुदैर्ध्य स्तूप सीप के नाम से जाना जाता है, ये कथन है कि जो अनुदैर्ध्य स्तूप है इसे सीप के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद कह रहा है कि सीप की आकृति अर्धचंद्राकार है। एक तरफ देखिए दिया है कि अनुदैर्ध्य स्तूप है जिसे सीप कहा जाता है, ठीक इस तरह से आपका बनता है, और सीप की आकृति जो है अर्धचंद्राकार है इसमें कह रहा है, तो ये आपका अर्धचंद्राकार तो होगा नहीं, क्योंकि इधर आपका अनुदैर्ध्य कह रहा है, तो ये गलत हो जाएगी, ये सही है। इसमें देखिए आपका थर्ड ऑप्शन राइट है, 71। 72 की बात करें तो कह रहा है कि न्यूनतम वार्षिक तापांतर कहाँ देखा जाता है, 72, तो न्यूनतम वार्षिक जो तापांतर है कहाँ पे देखा जाएगा, ध्रुवीय क्षेत्रों में देखा जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए न्यूनतम वार्षिक तापांतर की बात कर रहा है, तो इसका मतलब कि जो दिन में टेम्परेचर हुआ या दिन के किसी भी महीने में जो टेम्परेचर हुआ और जो अधिकतम टेम्परेचर और न्यूनतम टेम्परेचर, इनका जो अंतर है, तो आप जानते हैं कि जो ध्रुवीय क्षेत्र होते हैं यहाँ पे लगभग टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ के जाएगा, उसके क्षेत्रों में 10 डिग्री तक बहुत ज़्यादा जाएगा, तो ठीक, जो टुंड्रा वाले क्षेत्र हो गए, जबकि जो टैगा वाले, सॉरी टैगा वाले क्षेत्र में टुंड्रा हो गया या जो हमेशा बर्फ़ से ढका होता है वहाँ पे और कम होता है, तो इसलिए, जबकि यहाँ और जगह तो बदलते रहते हैं। तो राइट आंसर इसमें आपका हो जाएगा 3। आगे हम लोग देखते हैं 73, ठीक, तो यहाँ पे दिया कि निम्न में से कौन सा एक कारण तापमान का पृथ्वी की सतह पर वितरण को प्रभावित करता है, यानी सूर्यातप को प्रभावित करने वाले कारक कौन से नहीं है। ठीक, क्या बोल रहा है, नहीं कौन सा है, तो नहीं इसमें देखिए आपका अक्षांशीय स्थिति तो है, दिन की अवधि भी है, ज़्यादा दिन रहेगा तो सूर्य से रोशनी ज़्यादा मिलेगी, और समुद्र तल से ऊंचाई भी है। ठीक, जो समुद्र तल से कम नीचा होता है आप जानते हैं कि वहाँ पे जो रेडिएशन है या सूर्य की किरणों का प्रभाव अलग होता है, जो ज़्यादा ऊंचा होता है वहाँ अलग होता है। तो वायुमंडलीय प्रेशर जो है इसमें कोई इसका संबंध नहीं है वायुमंडलीय दबाव का। ठीक, तो राइट आंसर थ्री हो गया। सेवेंटी फोर में देखिए वायुदाब पेटियों को भूमध्य रेखा से ध्रुवों तक व्यवस्थित करना है। चलिए यहाँ पे भी देख लीजिए, तो यहाँ पे कह रहा है कि भूमध्य रेखा से ध्रुव तक, ये आपका जीरो डिग्री हो गया, ये आपका ध्रुव हो गया। ठीक, तो यहाँ से आप आएंगे तो क्या बोला जाएगा, ये सेवेंटी फोर में देखिए, तो सबसे पहले आपका ये इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट होता है, उसके बाद ये आपका हाई प्रेशर बेल्ट हो जाता है। ठीक, फिर उसके बाद आपका उपध्रुवीय निम्न दाब आता है, फिर आपका ध्रुवीय उच्च दाब आता है। ठीक, ये पहले आपका क्या आता है समझिएगा यहाँ से, ये आपका लो प्रेशर पहले आता है, फिर हाई प्रेशर आता है, फिर क्या होता है, फिर लो आता है, फिर आपका हाई प्रेशर आता है। तो इसमें क्रम कौन सा है, भूमध्य रेखा। ठीक, तो राइट आंसर आपका थ्री हो जाएगा। उसके बाद आइए सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव में कह रहा है कि पछुआ हवाओं की सर्वाधिक गति कहाँ पे होती है, पछुआ हवाओं की सर्वाधिक गति कहाँ पे होती है, तो जो आप जानते हैं वेस्टर्लीज बोला जाता है, जब फोर्टी डिग्री में आएंगे तो गरजता चालीसा, चीखता साठा, ठीक, और साठ डिग्री पे, पचास डिग्री पे, ये सभी क्या हैं दक्षिणी गोलार्ध में महासागरों पर होते हैं। तो सर्वाधिक जो गति होती है ये आपका यहीं पे ऑब्जर्व किया गया है दक्षिणी गोलार्ध महासागरों पर। आगे हम लोग देखते हैं सेवेंटी सिक्स, ठीक, सेवेंटी सिक्स में जो दिया गया है आपका कि सीटी, ठीक, सीटी वायु राशियों का स्रोत कौन सा है, कौन सा अक्षांशीय प्रदेश है। सीटी यानी कि आपका जब महाद्वीपीय जलवायु की बात की गई थी तो महाद्वीपीय जलवायु की ही एक टाइप है ये। ठीक, तो इसमें पूछ रहा है कि सीटी वायु राशियों का सोर्स कौन सा अक्षांशीय प्रदेश है, तो ये आपका है पंद्रह से लेके जो पैंतीस वाला उत्तर या दक्षिणी अक्षांशीय क्षेत्र है, ये आपका सीटी वाले के अंतर्गत आता है। अब इसके बारे में आपको जानना पड़ेगा कि सीटी क्या है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, इसको अलग से हम लोग देखेंगे। सेवेंटी सेवन नंबर देखते हैं, कौन सा कथन सही नहीं है। ज़्यादातर जो आपको ये गलतियाँ होती हैं यहीं पे आप देखते हैं आंसर लगा देते हैं, तो नहीं ज़रूर फोकस करिएगा, कौन सा कथन सही नहीं है। सेवेंटी सेवन, विषुवत रेखीय प्रदेश में वर्षा का औसत वार्षिक योग सर्वाधिक होता है, सही बात है। महाद्वीपों के आंतरिक भाग में स्थित प्रदेश कम वर्षा वाले होते हैं, ये भी सही बात है। ठंडी महासागरीय धाराएं तटीय क्षेत्रों में पर्याप्त वर्षा करती हैं, ठंडी वाली नहीं वर्षा करती हैं, गर्म वाली कराती हैं। पर्वतीय भाग में वायु के ऊपर उठने उठना प्रादेशिक जल वर्षा वितरण को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक, ये सही है। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा थर्ड, सेवेंटी सेवन में थ्री। आगे देखिए, यहाँ पे हम लोग चारों ऑप्शन देख लेते हैं। तो थॉर्नथेट का जो जलवायु वर्गीकरण दिया गया है उन्नीस सौ इकतीस वाला, ठीक, अड़तालीस में एक था उनका, तो उन्नीस सौ इकतीस की बात कर रहा है कि इसमें मुख्य आधार उन्होंने क्या माना था। तो ये हम लोग देख रहे हैं सेवेंटी एट नंबर। तो इसमें पूछ रहा है कि थॉर्नथेट ने जो वर्गीकरण किया था उन्नीस सौ इकतीस का, उसमें उन्होंने क्या आधार माना था, जबकि उन्होंने बाद में अड़तालीस में संशोधन किया था। तो इसमें क्या क्या संशोधन किए गए थे, उसमें इकतीस वाले में क्या आधार बना के उन्होंने ये किया था, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि उन्होंने वर्षा प्रभाविता को आधार बनाया था और तापीय दक्षता को आधार बनाया था, ठीक। मासिक वर्षा और औसत मासिक तापमान, इन दोनों को आधार उन्होंने नहीं बनाया था। तो यहाँ पे राइट आंसर ए और सी है, यानी कि थ्री आपका राइट आंसर हो गया। आगे हम लोग बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी नाइन, तो तापमान प्रतिलोमन के लिए देखिए थर्मल इन्वर्जन की बात कर रहा है, यानी टेम्परेचर इन्वर्जन, तापमान प्रतिलोमन के लिए कौन सी दशा उपयुक्त नहीं है, ठीक। ये आपका जो थर्मल इन्वर्जन यानी प्रतिलोमन की बात हम लोगों ने किया है क्लाइमेटोलॉजी में, उसमें डिटेल में आपको कराया भी गया, मैंने भी कराया है, प्रशांत सर ने भी कराया था। तो यहाँ पे तापमान प्रतिलोमन के लिए कौन सी उपयुक्त दशा नहीं है, सेवेंटी नाइन में पूछ रहा है। तो यहाँ पे देखिए शीत ऋतु में शांत और साफ आकाश, ये थर्मल इन्वर्जन के लिए आवश्यक भी है। थर्मल इन्वर्जन का मतलब कि नॉर्मली हम लोग जाते हैं ऊपर तो टेम्परेचर क्या होता है, एक सौ पैंसठ या फिर आप कह लीजिए कि टेम्परेचर जो है घटता ही है, एक डिग्री के आसपास जो है इतनी ऊंचाई पे घटता है। लेकिन यदि घटने के बजाय ऊपर जाने बढ़ जाए तो वही क्या हो गया, इन्वर्जन हो गया। तो यहाँ पे कह रहा है कि कौन सी दशा जो है इन्वर्जन से संबंधित नहीं है, तो धरातल का प्राकृतिक वनस्पति से आवृत होना, ये आपका इससे कोई संबंध नहीं रखता क्योंकि धरातल की बात की जा रही है, वायुमंडल में इससे कोई। और उसके बाद देखिए जब आकाश साफ हो तथा प्रति प्रतिचक्रवर्ती दशाएं हों तो ये आपका सही है क्योंकि थर्मल इन्वर्जन के लिए ये ज़रूरी है। जब धरातल बर्फ एवं हिम से ढका हो तो भी ये आपका ज़रूरी है, ठीक। तो यहाँ से आप देख सकते हैं तापमान प्रतिलोमन को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, ये भी याद रखिए क्योंकि प्रश्न घुमा के भी पूछ सकता है, ठीक। तो इसमें दो नंबर आपका जो है ये संबंधित नहीं होगा, यही आपका पूछा गया है यहाँ पे, राइट आंसर टू हो जाएगा। लेकिन कौन-कौन से संबंधित हैं, शीत ऋतु में शांत और साफ आकाश, जब आकाश साफ हो तथा प्रति चक्रवर्ती चक्रवाती दशाएं हों, जब धरातल बर्फ और हिम से ढका हो, ठीक। उसके बाद 80 में आते हैं हम लोग कि टेलीग्राफ पठार, ये देखिए कई बार पूछा गया यूजीसी में, हायर में, टीजीटी में, PGT में। प्रीवियस ईयर सॉल्व करिएगा तो उसमें आपको ये देखने को मिलेगा। यहाँ तक कि आईएएस के प्रीलिम्स में भी पूछा है टेलीग्राफी पठार के बारे में, ठीक। 80 नंबर पे हम लोग आ जाते हैं। तो इसमें जो आपका टेलीग्राफ का पठार है ये कहाँ पे है? अटलांटिक महासागर का जो उत्तरी वाला पार्ट है, ठीक, तो ये आपका टेलीग्राफी पठार कहा जाता है उसे। आगे आइए 81 एल्यूशियन गर्थ, यानी कि इसको सॉल्व करने से एक आइडिया बन रहा है कि नहीं कि जो वन लाइनर टाइप के प्रश्न आपके जीएस वाले हैं वो भी यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। तो एल्यूशियन जो ट्रेंच है कहाँ पे है ये? तो एल्यूशियन ट्रेंच जो है ये आपका उत्तरी प्रशांत महासागर में, आप देखेंगे कमचटका प्रायद्वीप है तो इधर ही आपका यहीं पे पड़ता है, ठीक। तो इसमें राइट आंसर आपका हो गया उत्तरी प्रशांत महासागर। अगला देखिए यहाँ पे दे रहा है कि the highest salinity in northern hemisphere is found between, तो उत्तरी गोलार्ध में जो सर्वाधिक लवणता होती है कितने अक्षांशों के बीच पाई जाती है? 82, तो ये आपका 20 से लेकर 40 डिग्री उत्तरी अक्षांशों के बीच सर्वाधिक लवणता यहाँ पे देखने को मिलती है। हाईएस्ट सैलिनिटी जो है यहाँ पे देखने को मिलती है, उत्तरी और दक-, उत्तरी अक्षांशों के मध्य की बात कर रहा है, ठीक। जो अधिकतम सैलिनिटी यहाँ पे देखने को मिलती है 20 से 40, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर भी ज़्यादा होता है ना, टेम्परेचर ज़्यादा होगा, वर्षा यहाँ पे अपेक्षाकृत आपका इक्वेटर से कमी हो पाती है, तो इसलिए यहाँ पे जो वाष्पीकरण ज़्यादा होगा तो सैलिनिटी भी बढ़ जाएगी। तो 20 से लेकर 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश में ये आपका पाया जाता है। अगला देखिए, which one of the following is not marine resource, तो सागरी संसाधन कौन सा नहीं है? 83, तो सागरी संसाधन कौन सा नहीं है? यहाँ पेट्रोल है, प्राकृतिक गैस, मोनाजाइट, अभ्रक। तो अभ्रक सागरों में तो मिलता नहीं, पेट्रोल, प्राकृतिक गैस, मोनाजाइट जो आपका थोरियम का अयस्क है ये मिलता है, लेकिन अभ्रक की सीटें सागरों में आपको खोजिएगा मत, वहाँ पे मिलेगी नहीं, ठीक। वैसे जाना तो पड़ेगा नहीं आप लोगों को, हो सकता है कोई यहाँ पे ओशनिक रिसोर्स से संबंधित खोज वोज करे तो जाएगा, फिलहाल यहाँ पे जो दिया गया है तो अभ्रक मत खोजिएगा। अगला देखिए 84, who propounded the stationary wave theory of the origin of tide, यानी कि स्थैतिक तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया। तो इससे क्या समझ में आता है, जितने सिद्धांत है उसको आपको रट्टा मार जाना है, सिद्धांत पूरे इंपॉर्टेंट है, वहाँ से प्रश्न आपको श्योर है। पाँच सात प्रश्न तो यहाँ पे आपको देखने को मिल गया है अभी तक जो हम लोगों ने सॉल्व किया, अस्सी चौरासी प्रश्न जो भी। तो ज्वार भाटा से संबंधित जितने सिद्धांत है उसको रट लीजिएगा। तो यहाँ पे दिया कि स्थैतिक तरंग सिद्धांत किसका है, तो स्थैतिक तरंग सिद्धांत जो है ये वेवेल का तो है नहीं, यहाँ पे आपका हैरिस का है 84। उसके बाद देखते हैं किसी प्रश्न में कोई आपको त्रुटि लगे तो ज़रूर बताइएगा, ठीक, दोबारा से हम लोग उसको उसका रिव्यू कर लेंगे। आगे देखिए सूची वन और सूची टू में, क्योंकि गलती की संभावना हर किसी से होती है, तो हो सकता है कि मुझे बोलने में कभी-कभी आप देखते हैं कि बोलता कुछ हूँ लिख कुछ जाता है, तो ये हो जाता है, तो ये मानवीय त्रुटियां हैं, तो उसको आप ध्यान रखिएगा। सूची वन और सूची टू की बात करें तो महासागरीय धाराएं और महासागरों का नाम, तो कौन-कौन सी धाराएं और किस महासागर में चलती हैं, यानी कि सभी महासागर उसकी धाराओं का भी रट्टा आपको लगाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं हम लोग कौन सा प्रश्न ये देख रहे हैं। ये आपका है 85। तो 85 में जो आपका हम्बोल्ट, ठीक, सबसे पहले आप जो आपको आसानी से आता है, जैसे पेरू और हम्बोल्ट है, तो हम्बोल्ट यहाँ पे तो किस महासागर में आ जाएगा, ये आपका प्रशांत महासागर है। कौन सा प्रशांत महासागर, उत्तरी या दक्षिणी, तो ये आपका हो जाएगा दक्षिणी प्रशांत महासागर। तो बी का आप देखिए कौन सा हो जाएगा, 4, ठीक, तो 85 में ये आपका बी का 4 हो जाएगा। तो इसमें देखिए कौन, ये दोनों तो आपके हट गए ऑप्शन, बचे ये दोनों। ए का वन दे रखा है, यानी अगुलहास जो है ये आपका दक्षिणी हिंद महासागर में हो गया, ठीक। उसके बाद देखिए सी और डी में आपको डिफर करना है। सी यानी कि क्यूरेसियो और बेंगुएला, तो क्यूरेसियो और क्यूराइल की धाराएं कहाँ पे चलती हैं, ये आपका जो जापान है, जापान के पास जो है ये चलती हैं, तो जापान किस महासागर में आ जाएगा, जापान ये आपका उत्तरी प्रशांत में आ जाएगा, ठीक। तो सी का क्यूरेसियो में आपका हो जाएगा थ्री, तो यहाँ पे देखिए ये आपका फोर हो गया, ये आपका वन हो गया, क्यूरेसियो आपका थ्री हो गया, बेंगुएला आपका दक्षिणी अटलांटिक महासागर, तो इसमें राइट आंसर वन हो जाएगा। आगे देखिए इन महासागरीय निक्षेपों में ग्लोबिजेरिना निक्षेप कौन सा है। देखिए जितने ओशन डिपॉजिट्स हैं इसको भी रट्टा मार लीजिएगा, ओशन डिपॉजिट्स की मैं बात कर रहा हूँ उसको भी रट्टा मार लीजिएगा। यहाँ पे देखिए डायरेक्ट प्रश्न पूछा गया एट्टी सिक्स का, तो जो ग्लोबिजेरिना निक्षेप है, महासागरीय निक्षेप, ये आपका एक प्रकार का बायोलॉजी, बायोजेनिक डिपॉजिट है, ठीक। क्या है, बायोजेनिक डिपॉजिट है, तो इसमें राइट आंसर आपका जैविक निक्षेप हो जाएगा। एटी सिक्स, एटी सेवन देखिए, the largest number of atolls exist in, तो एटाल की सर्वाधिक संख्या कहाँ पे पाई जाती है, तो एटाल की जो सर्वाधिक संख्या है हिंद महासागर, आंध्र प्रदेश में, सॉरी आंध्र महासागर में, आर्कटिक या प्रशांत। तो जो एटॉल पाए जाते हैं मैक्सिमम कहाँ पे पाए जाते हैं, प्रशांत में। आप जानते हैं कि जो ऑस्ट्रेलिया है उसके पूर्वी क्षेत्रों में सबसे बड़ा जो ये पाया जाता है, ठीक। आगे हम लोग बात करें तो 88 नंबर का प्रश्न दिया गया है और इसमें पूछ रहा है कि निम्न कथनों का परीक्षण कीजिए।
एट्टी सेवन में हम लोगों ने देखा प्रशांत महासागर, एट्टी एट देखिए, ठीक, एट्टी एट में आपका है निम्न कथनों परीक्षण कीजिए, सही उत्तर का चयन कीजिए कि तटीय प्रवाल भित्तियाँ स्थल की सीमा से सटी होती हैं। तटीय जो प्रवाल भित्तियाँ हैं ये स्थलीय सीमा से सटी होती है, ये बात आपका सत्य है, इसीलिए तो तटीय बोला जाता है। अवरोध प्रवाल भित्तियाँ स्थल से लैगून द्वारा पृथक होती हैं, तो ये भी आपका सही है, क्योंकि लैगून जो झीलें हैं, ठीक, इसमें स्थल भाग से इनके बीच ये इस तरह फैली ही रहेंगी, तो इसीलिए तो ये अवरोध उत्पन्न करती हैं, इसीलिए इसे अवरोधक प्रवाल भित्तियाँ कहते हैं। आगे देखते हैं, Great Barrier Reef New South Wales के पूर्व में है, नहीं, ये आपका यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक, ये सिडनी हो गया, यहाँ पे आपका है ये, तो ग्रेट बैरियर रीफ जो है आपका हो जाएगा। एटाल एक मुद्रिका आकार का द्वीप है, तो एटाल जो द्वीप है इस तरह से, या आप कह सकते हैं ऐसे घोड़े की नाल की तरह ये रहता है, तो मुद्रिका आकार का ये द्वीप है, तो डी आपका ये राइट है, ठीक। तो इसमें देखिए आपका ए बी और डी यहाँ पे सही है, यानी दो नंबर जो है आपका ये राइट है। तो 88 का टू, 89 की बात करें तो कौन सा जैव भू रासायनिक चक्र नहीं है, तो जैव भू रासायनिक चक्र में आपका जो अपरदन चक्र है ये नहीं है। देखिए कई बार ये प्रश्न आपको पूछा गया, जबकि नाइट्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन सब हमने पढ़ाया है, ठीक, इन्वायरमेंट वाला जो टॉपिक आप देखिएगा उसमें ये कराया गया है। आगे देखिए घास क्षेत्र पारिस्थितिक तंत्र में बायोमास पिरामिड, अब देखिए पिरामिडों के बारे में भी हमने बोला है आपको, ठीक, कि कहाँ पे पिरामिड सीधा होता है, ऊर्जा पिरामिड कैसा होता है, जैवभार पिरामिड कैसा होता है। तो यहाँ पे देखिए जैवभार यानी बायोमास पिरामिड ही पूछा गया है। तो 90 नंबर में जो राइट आंसर आपका हो जाएगा, इसमें देखिए जो घास क्षेत्र होता है, ग्रासलैंड, ग्रासलैंड इकोसिस्टम में जो बायोमास पिरामिड होता है ये आपका होता है, इसका आधार चौड़ा होता है, यानी इस तरह से होता है, तो सीधा खड़ा आप कह सकते हैं ये पिरामिड होगा, ठीक। तो राइट आंसर 90 का वन हो जाएगा। उसके बाद देखिए 91 में हम लोग आ जाएं तो उच्च पारिस्थितिक उत्पादकता वाला प्रदेश कौन सा है, यानी कि हाई इकोलॉजिकल प्रोडक्टिविटी कहाँ पे देखने को मिलेगी, तो ये आपका देखने को मिलता है उष्ण एवं शीतोष्ण कटिबंधीय प्रदेशों में हाई इकोलॉजिकल प्रोडक्टिविटी देखने को मिलता है। 92 की बात करें तो निम्न में से कौन सा देश बृहत जैव विविधता का क्षेत्र नहीं है, मैक्सिको, टर्की, मेडागास्कर, ब्राज़ील नहीं है की बात कर रहा है, ठीक। तो इसमें आपका जो बृहत जैव विविधता का क्षेत्र जैसे मैक्सिको है, मेडागास्कर भी है, ब्राज़ील भी है, लेकिन टर्की आपका ये यहाँ पे ज़्यादातर बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी या मेगा डाइवर्सिटी कंट्री के अंतर्गत ये नहीं आता है।
आगे हम लोग देखें 93, विश्व में निम्नलिखित में से कौन सा जो है जैव विविधता का हॉट स्पॉट नहीं है? ठीक, तो hot spot, eco spot, hope spot, ये सभी आप याद रखिएगा। तो कह रहा है कि जैव विविधता का जो हॉट स्पॉट है कौन सा नहीं है। ठीक, तो भारत में कितने हॉट स्पॉट हैं बायोलॉजिकल, ये आप बताएंगे, कमेंट में बताइएगा। ठीक, भारत में टोटल हॉट स्पॉट की संख्या, ये हॉट स्पॉट एक होता है, हॉट स्प्रिंग भी होता है, उसको मत समझिएगा कि ये बायोलॉजिकल हॉट स्पॉट है, सर्च भी कर सकते हैं। तो इसमें कह रहा है कि जैव विविधता का जो हॉट स्पॉट है कौन सा इसमें सम्मिलित नहीं है। तो ये आपका देखिए सुंडालैंड है, मध्य चिली है, साइबेरिया है, कैरेबियन द्वीप समूह, सुंडालैंड आपका ये है, तो हम इंडिया के अंतर्गत ही इसे शामिल कर लिया जाता है। जो साइबेरिया है ये आपका जो है बायोलॉजिकल हॉट स्पॉट के अंतर्गत शामिल नहीं किया गया है। 94 देखते हैं कि पादपीय उद्यान पादपों के लिए एक तथा प्राणी विज्ञान उद्यान जानवरों के लिए किस प्रकार के जैव विविधता संरक्षण के उदाहरण हैं। तो जो बायोलॉजिकल सॉरी बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन है उसमें दो टाइप की बात हमने किया था आपसे, एक्स सीटू और इन सीटू। एक्स सीटू यानी कि जो उनका स्थान है वहाँ से उठा के उनको कहीं और ला के, जैसे जो बायोलॉजिकल गार्डन है वहाँ पे उनको स्थापित कर दिया जाए। जो इन सीटू है तो वहाँ पे क्या होता है कि जहाँ पे वो पेड़ पौधे या जो भी चीज़ें हैं, ठीक, जो वहाँ पे पाई जाती हैं उनको उन्हीं की जगह पे संरक्षित कर दिया जाए। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि पादपी जो उद्यान है पादपों के लिए प्राणी तथा प्राणी विज्ञान उद्यान जानवरों के लिए किस प्रकार जैव विविधता के संरक्षण में आएंगे, ये एक्स सीटू में, इन सीटू में या इंटीग्रेटेड में या लेजिस्लेटिव सिस्टम में। ठीक, तो ये किसके अंतर्गत आएंगे, ये एक्स सीटू में आएंगे, क्योंकि जो पादपीय उद्यान होता है वहाँ पे अलग अलग जगह दूर से जो है पौधों को ला के यहाँ पे बनाया जाता है। ठीक, और प्राणियों को भी इसी तरह से उसमें किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए जो आपका बहिर्स्थानीय संरक्षण है। उसके बाद 95 में हम लोग देखते हैं which of the following geological environment environmental hazard, यानी कि कौन सी भूगर्भिक पर्यावरणीय आपदा नहीं है। ठीक, क्या बोल रहा है, भूगर्भिक की बात यहाँ पे कर रहा है। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं 95, तो भूगर्भिक पर्यावरणीय आपदा कौन सी नहीं है। तो यहाँ पे देखिए भूस्खलन है, भूकंप भी है, ज्वालामुखी क्रिया भी। भूगर्भिक यानी कि धरातल की जो प्लेटें हैं उनके वजह से जो यहाँ पे आपदा उत्पन्न होती है, भूस्खलन होता है, भूकंप भी आता है, प्लेटें इधर उधर होती हैं, ज्वालामुखी भी आता है। लेकिन सूखा जो है ये इसका प्लेटों के संचलन से कोई मतलब नहीं है, मानसून से ये संबंधित है। ठीक, आगे हम लोग बात करें 96, तो 96 में किसने भौतिक भूगोल शब्द का प्रयोग सामान्य भूगोल के लिए किया, यानी फिजिकल ज्योग्राफी का उपयोग जो है किसने जनरल ज्योग्राफी के लिए किया। 96 में देखिए हम्बोल्ट, कार्ल रिटर, रेटजेल, रिचथोफेन, तो भौतिक भूगोल शब्द का प्रयोग सामान्य भूगोल के लिए किसने किया है, हम्बोल्ट ने किया है। ठीक, इसको आप PGT वाले लेक्चर में आप लोगों ने देखा होगा, हम्बोल्ट के बारे में यही है ये। आगे the author of the book geography and geographers, तो जियोग्राफी एंड ज्योग्राफर्स किसकी, हार्वे, सोजा, स्टुडर्ट या जॉनसन। तो ये आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा 97, ये हमने कराया भी है, आरजे जॉनसन। ठीक, आगे देखिए जॉनसन ने एग्रीकल्चर जो रीजन है उसके डिवाइडेशन में भी इन्होंने बताया था कि three life and two death की बात भी इन्होंने की थी। आगे हम लोग देखें कि बिहेवियरल मैट्रिक्स यानी कि व्यवहारवादी सांचा किसने प्रस्तावित किया, प्रेड, किर्क, जेनसन या ब्राउन। ठीक, तो इसमें किन्होंने व्यवहारवादी, अभी आपने ऊपर ही देखा था मैच कराने के लिए, जो व्यवहारवादी सिद्धांत है बिहेवियरल मैट्रिक्स है, उसको किसने उपयोग किया था, प्रेड ने यूज किया था। जबकि किर्क क्या है, ये व्यवहारवादी संकल्पना को, बिहेवियरल ज्योग्राफी। ठीक, अगला देखिए मेजर नेचुरल रीजन की बात करें तो इसके लेखक कौन है, रॉक्सबी, हर्बर्टसन, स्टाम्प या हार्टसोन। तो 99 का जो राइट आंसर आपका हो जाएगा मेजर नेचुरल रीजन, तो ये किसका है, हर्बर्टसन का है मेजर नेचुरल रीजन। इन्होंने जो, अब इसको आप लोग बताएंगे कि विश्व में जो कृषि जलवायु प्रदेश है, ठीक, उसको हर्बर्टसन ने कितने भागों में डिवाइड किया था और कितने आधारों को उन्होंने रखा था, सॉरी 5 आधार माने थे। अब ये बता दिया गया आपको कि अब आप बताएंगे यहाँ पे कि कितने वर्गों में डिवाइड उन्होंने किया था विश्व जलवायु प्रदेशों को। ठीक, अगला देखिए, और ये लास्ट आज का प्रश्न है, इसमें मैच कराना आपको भूगोलवेत्ता और उनके लेख, यानी कि जो भूगोलवेत्ता और लेखक कौन सी किताब उन्होंने लिखा है, ये भी आपको पूरी तरह से रट लगाना है यहाँ पे। तो 100 नंबर का प्रश्न है और ये आज सेशन का लास्ट है। ए एच बैरोज, देखिए civilization and climate, model in geography, geography as, as a human ecology, earth and man. तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मॉडल्स इन ज्योग्राफी किसकी है, तो चार्ली और हैगट की। ठीक, मॉडल्स इन ज्योग्राफी चार्ली और हैगट की है। उसके बाद हम लोग देखते हैं तो आपका हो गया डी का 2, तो डी का 2 कौन सा मैच कर रहा है, देखिए एक भी नहीं कर रहे हैं तीनों में, फर्स्ट वाला आपका राइट हो जाए क्योंकि डी का 2 है मॉडल इन ज्योग्राफी। एक आपका कौन सा, बैरोज ने ज्योग्राफी एज ह्यूमन इकोलॉजी, मानव पारिस्थितिकी किसकी है, एच एच बैरोज की है। उसके बाद आते हैं हटिंगटन ने क्या लिखा है, तो हटिंगटन का आपका सिविलाइजेशन एंड क्लाइमेट, सभ्यता और जलवायु है। ठीक, उसके बाद आपका देखते हैं आर्नोल्ड गोचार्ट, तो आर्नोल्ड गोचार्ट का क्या है, आर्नोल्ड गुलचार्ट का आपका है सी का, यानी कि द अर्थ एंड मैन। तो ये नया यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो इसको आप नोट डाउन भी कर लीजिएगा। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका एक हो जाएगा, यानी फर्स्ट। ठीक, तो आज के लिए हम लोग इतना ही देखेंगे। यहाँ पे देखिए एक सौ एकवां प्रश्न आपका दिया है कि भूगोलवेत्ता संभववाद की संकल्पना से संबंधित नहीं है। तो इसको हम लोग कल देखेंगे, कल पचास प्रश्न देख लेंगे। तो जो आपका RPSC College Lecturer का फर्स्ट पेपर है पचास प्रश्नों वाला, वो यहाँ पे आपका क्लियर हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.